नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Yah kaise 2 यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, हमारे देश में काफ़ी सारे छात्र ऐसे हैं जिनकी आर्थिक स्थिति ठीक ना होने के कारण अपनी शिक्षा सही ढंग से नहीं प्राप्त कर पाते हैं। इसी बात को ध्यान में रखते हुए मध्य प्रदेश सरकार ने मुख्यमंत्री मेधावी विद्यार्थी छात्र योजना को आरंभ किया है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ मुख्यमंत्री मेधावी विद्यार्थी छात्र योजना से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी, जैसे कि यहाँ पर मेधावी छात्र योजना क्या है, इसके क्या उद्देश्य हैं, लाभ क्या है, विशेषताएं क्या है, पात्रता, महत्वपूर्ण दस्तावेज और यहाँ पर अगर आप इस योजना के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन करके लाभ प्राप्त करना चाहते हैं तो वो आप कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर वीडियो काफ़ी मज़ेदार होने वाला है। उससे पहले अगर अभी तक आपने वीडियो को एक लाइक नहीं किया, लाइक कर दें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दें, क्योंकि ऐसी ही वीडियोज़ आपके ज़रूरत के लिए हम हमेशा लाते रहते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chauhan जी ने छात्रों की उच्च शिक्षा के लिए मेधावी विद्यार्थी योजना का आरंभ किया है। इस योजना के अंतर्गत बारहवीं की परीक्षा में जिन छात्रों ने सत्तर परसेंट या उससे अधिक अंक प्राप्त किए हैं या फिर पचासी परसेंट या फिर उससे ज़्यादा अंक प्राप्त किए हैं सीबीएसई बोर्ड से, तो उन छात्रों को स्नातक स्तर पर उच्च शिक्षा पाठ्यक्रम में प्रवेश लेने के लिए शिक्षण शुल्क मध्य प्रदेश सरकार द्वारा प्रदान किया जाएगा। यानी कि ट्वेल्थ के बाद अगर वो आगे की तरफ और पढ़ना चाहते हैं, स्नातक पढ़ना चाहते हैं, तो ऐसे में यहाँ पर उन्हें जो भी पैसे होंगे, जो भी शुल्क होंगे आगे की शिक्षा के लिए, वो यहाँ पर मध्य प्रदेश सरकार द्वारा प्रदान किया जाएगा, जिसके लिए यहाँ पर इस योजना का नाम रखा गया है मेधावी छात्र योजना। इस योजना के अंतर्गत यहाँ पर सभी छात्रों को इनके आधिकारिक वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन करना होता है फॉर्म को फिलअप करके। तो जिसके लिए यहाँ पर आगे क्या प्रोसेस होने वाला है, हम इस विषय पर बात करेंगे। अब दूसरे पर वीडियो में आगे की तरफ बढ़ते हैं और बात करते हैं मेधावी छात्र योजना के पात्रता यानी कि एलिजिबिलिटी के बारे में। दोस्तों, इस योजना के अंतर्गत यहाँ पर एक लाख पचास हज़ार के अंतर्गत जो भी रैंक लाए हुए विद्यार्थी होंगे जेईई मेंस के, वो इस योजना के अंतर्गत आवेदन कर सकते हैं। मेडिकल के स्टूडेंट्स इस योजना के अंतर्गत आवेदन कर सकते हैं। एंड यहाँ पर इस योजना के अंतर्गत भारत के समस्त विश्वविद्यालय संस्थानों में यहाँ पर जो भी एमपी से जाते हैं, अगर उन्हें यहाँ पर हाई स्कूल इंटर में काफ़ी अच्छे खासे अंक प्राप्त है, जैसे कि मैंने पहले ही बताया सत्तर परसेंट, एंड यहाँ पर जो भी सीबीएसई बोर्ड से था उन्हें यहाँ पर अगर पचासी परसेंट से ज़्यादा अंक प्राप्त है तो ऐसे में यहाँ पर वो इस योजना के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अब दूसरा यहाँ पर देखिए, इस योजना के अंतर्गत अगर आप ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं, आप यहाँ पर एलिजिबल भी हैं, तो इसके लिए आपको यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण दस्तावेज देने होते हैं। तो जिसके लिए यहाँ पर देखिए, सबसे पहले आपको आधार कार्ड देना होगा, आपका पहचान पत्र यानी कि आइडेंटिटी प्रूफ, आय प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, बैंक अकाउंट पासबुक, दसवीं कक्षा की मार्कशीट एंड यहाँ पर बारहवीं का भी मार्कशीट एंड यहाँ पर कॉलेज या फिर विश्वविद्यालय से प्रवेश प्रमाण पत्र, मतलब जहाँ भी आप एडमिशन करा रहे हैं वहाँ का आपको एक रसीद देना होगा प्रवेश प्रमाण पत्र का। एंड यहाँ पर एक मोबाइल नंबर एंड यहाँ पर एक बस पासपोर्ट साइज फोटो। अगर आपके पास ये सारे दस्तावेज मौजूद हैं तो ऐसे में यहाँ पर आप इस योजना के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर इस योजना के अंतर्गत अगर आप ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं वो भी घर बैठे, तो जिसके लिए आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक देखने के लिए मिल जाएगा। दोस्तों बस आपको उस लिंक पर टैप करना है, जिसके बाद आप यहाँ पर एप्लीकेशन यानी कि रजिस्टर और पोर्टल न्यू स्टूडेंट का यहाँ पर आपको एक विकल्प दिखाई देगा। आप इस पेज पर पहुँच जाएंगे जहाँ से आप मुख्यमंत्री मेधावी विद्यार्थी योजना पोर्टल से यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको register on portal new student का ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर आपको सिंपली टैप करना है। ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नेक्स्ट पेज खुल करके आएगा। इस पेज पर आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म मिल जाएगा। आपको इस रजिस्ट्रेशन फॉर्म में पूछी गई सभी जानकारी जैसे enter your detail, correspondence address detail आदि सभी जानकारियों को भरना होगा। फिर घोषणा पत्र को पढ़कर सही का निशान आपको लगाना होगा। सभी जानकारी फॉर्म में भरने के बाद आपको चेक फॉर्म वेरिफिकेशन के बटन पर क्लिक करना होगा। फिर आपको अपने फॉर्म को चेक करना होगा और फिर आपको फाइनल सबमिट पे क्लिक करना होगा। दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पर इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा। अब इसमें आप लॉगिन कैसे करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। वहाँ पर आपको एक वेरिफिकेशन कोड एंड यहाँ पर एक कैप्चे मिल जाएगा, यानी कि आईडी पासवर्ड आपको मिल जाएगा, लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड। तो जिसके लिए यहाँ पर आपको फिर होम पेज पर आना होगा। होम पेज पर आपको login to register MMVY application का ऑप्शन दिखाई देगा। इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा एंड वहाँ पर आपको अपना यूज़र नेम यानी कि यूज़र आईडी एंड वहाँ पर पासवर्ड इंटर करना होगा। नीचे वहाँ पर एक कैप्चे कोड दिखाई देगा, वो आपको इंटर करके यहाँ पर लॉगिन कर लेना है। दोस्तों यहाँ पर लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पर ट्रैक योर एप्लीकेशन स्टेटस का ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ पर आप अपने एप्लीकेशन नंबर को ईजिली इंटर करके अपने स्टेटस को ट्रैक कर सकते हैं कि आपका यहाँ पर इस योजना के अंतर्गत कहाँ तक स्टेटस पहुँचा है एंड यहाँ पर आपका क्या आगे स्टेटस रहने वाला है। दोस्तों कुछ इस तरीके से आप यहाँ पर मुख्यमंत्री मेधावी विद्यार्थी छात्र योजना के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को एक लाइक करें, दोस्तों शेयर करें। ऐसे ही और मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। इसी के साथ मिलते हैं एक और नई मज़ेदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।